फ्रेंस आज हमारी बग्या में बहुत सारे हिविसकस खिले हुए हैं बहुत ही खुसी हो रही है कि माँ भगवती को आज हमें बहुत सारे हिविसकस के फूल चढ़ाने को मिलेगा अपनी बग्या से और माँ भगवती को लाल हिविसकस बहुत ज़्यदा पसंद है तो फ्रेंस तो फ्रेंज आप सब को यह पूल कैसा लगा कोमेंट में बताना है अप सभी का स्वागत करती हूं अपनी बगया में तो फ्रेंज आज का वीडियो गुलाब के पौधे पर है तो हमारे पास एक गुलाब का पौधा है आज मैं उसमें फट लेजर देने वाली हूं तो मैं कौ बहुत ही खुबसोरत विश्कस के फूल तो खिल ही रहे हैं और हमारी बगया में मेरी गुल्ड भी बहुत सारे खिल रहे हैं तो फ्रेंज सर्दी में गुलाब बहुत अच्छे से खिलते हैं हमारे पास एक ही छोटा सा पौधा है तो हम उसी पे आज काम करने वाले हैं तो आज के वीडियो में वहीं दिखाने वाली हूं फ्रेंज सर्दी में गुलाब बहुत अच्छे से खिलते हैं और अभी आप गुलाब के पौधे ला भी सकते हो तो आज का वीडियो फ्रेंज से अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना अगर हमारे चैनल एंडी लवली गारण को अभी तक सस्क्राइब ने कियो तो प्लीज प्लीज सस्क्राइब करके सपोर्ट भी करना अगर आप सब ये वीडियो इस्टाग्राम फेस्बूक मोज कहीं पर भी देख रहे हो तो प्लीज वहां पर भी मुझे फोलो करना और मेर काम कर रही हूं गुलापे तो आज फिंक में दो फूल है तो फिंक का फूल बहुत छोटा होने लगा है अब क्योंकि फ्रेंच अब धूब भी उतने तेज नहीं रहते हैं दीन में तो रहते हैं पर रात में ठंड होने लगी है तो इसलिए प्तुरा ही विसकस का खिलना कम ह हो गया है फूल का साइज भी छोटा हो गया है तो अब यह धीरे धीरे ऐसे ही छोटे होते जाएंगे और फिर दिसंबर जनवारी में बिलकुल ही खिलना बंद कर देंगे तो फ्रेंच चलिए हम अपने टॉपी के तरफ चलते हैं और गुलाब पौधे पर काम करते हैं तो प्रेंच यह हमारा गुलाब का पौधा है तो आज हम इसी पर काम करने वाले हैं तो देखे अभी इसमें एक भी पत्ते नहीं है फ्रेंच तो ऐसे ही इस टेम में इसके सारे पत्ते जहर जाते हैं और मैं इससे पहले बहुत सारे गुलाब के पौधे अपने बग्या में हो रहे है इस टेम में ऐसे ही होता है तो हमें जो सुखे ब्रांच अब उसको भी कट करके और फिर फटलैजर दे देना चाहिए इस टेम में तो फिर आने वाले टेम में इसमें बहुत ही खुब्सूरत खुलेगा तो गुलाब के फूल बहुत ही खुबसूरत होते हैं जैसे फूलो का राजा गुलाब है वो नाम है या और फ्रेंस है भी ये फूलो का राजा तो उसको केर भी उसी तरह से चाहिए राजा की तरह ही हिबिसकस और बांकी जो भी प्लांट हैं हम जैसे इसा मीठी में या कोई भी हट लेजर दे के लगा लेते हैं तो फूलो को बहुत अछे से केर करना पड़ता है साइब मैं वो केर नहीं दे पाती हूं इसलिए मेरे पास गुलाब नहीं टिकता है तो अब ही देखें मैं इसके जो पतले पतले ब्रांच सब है उसका वह भी मैं कंट करूंगी जिसे की वेचर जो ब्रांच है वहां से जो ब्रांच निकलेगा तो हेल्दी ब्रांच निकलेगा फिस तो हमारे गाउं में पिंक कलर के बहुत बड़े पौधे हैं और इस बार भी मैं कटिंग वहां पे लगा के आई थी तो वह पौधी भी बहुत अच्छे से त्यार हो गए मह बता रही थी और यहां पे देखें इसमें भी पिंक कलर के ही फूल आते हैं मैं इससे पहले कुछ द यह वही खाद है जो मैं कुछ दिन पहले आप सबको दिखाई थी तो उसमें से मैं थोड़ा सा खाद दे रही हूं इसमें गोवर की खाद भी है और कीचन वेस्ट भी है चाई पती सबका भी है तो बहुत अच्छे से यह कंपोस्ट हो गया है और नीचे जो बन गया था उस इसको मैं अलग करके रखी थी तो उसी में से मैं थोड़ा सा इसमें दे रही हूं तो फ्रेंस अच्छे फूल लेने के लिए हमें फटलेजर भी अच्छे से देना पड़ता है और सब फ्रेंस जो अच्छे से कंपोस्ट तयार रहते हैं वहीं देना चाहिए गुलाब में औ एक और फटलेजर दे रही हूं तो tencet दाने υधे धर रही हूं डी येपी फरेंस भूत ही हही अच्छा प्लेजर होता है हर तरह से पोधे के लिए अच्छा होता है भूल से इसंट भी इस से आते हैं है और पते के घ्रोथ की मैं खाद डाली थी उसको मैं उसी मिटी से CEOs करी हूं जो मिटी इस 오빠 पहले था तो मैं थोरा काम कर रही हूं क्योंकि मिटी कम कर दी नहीं तो यह पूरे भर जाएगा तो फिर पाने देने के लिए इसमें जगा नहीं रहेगा तो देखें मैं अपने हिसाब से तो अच्छा खाद दी हूं तो इसका क्या अपडेट रहता है तो आने वाले टैम में बताऊंगी और दिखा सिर्ण च्छाम को प्रेंच तो यहां पर भरांच पतले पतले हूं सब्सक्व्त कर रही हैं और जहां जहां से मैं और आप वहां पर फंखिसाइड पॉडर फंगी सपरेख ए静स daí में भी। गोल में दे रही हो तो वहींवह सी पॉरे अतषर को नहला के दुणवी आपनी से थोड़ा सा हल्दी भी लगा दूगी जिससे की इसमें को Olivier फंगस ना लगे और फ्रेंच इसमें थोड़ा सा और कुछ दे रही हूं तो चले निकाल के दिखाती हूं तो यह बहुत ही अच्छा होता है फ्रेंच तो हम थोड़ा सा यह भी दे रहे हैं जिससे कि हम जो फटलैजर दिये हैं उससे कोई नुकसान नहों इस पौधा को और इ यह पी भी मदद करते हैं मदद करते हैं फ्रेंच और पौदे को सौक से भी बचाते हैं तो हर तरह से यह बहुत ही अच्छा होता है पर हमें जैदे गर्मी में इसका यूज नहीं करना चाहिए तो देखें यहां पर थोड़ा साही पानी में मैं हल्दी भोल के ली हूं तो इसे फूरे में फौरे में से लाके अ प्वंकी साइड में बोलके और उस पानी से चार-बांच दिन तक जब भी पानी देना हो तो उस ही करना है और शुखे भी करना है तो दिखे स्वेंच theology केको थाश़िए दे रहे हैं कि कुछ दिन में याई समे नहीं नहीं ऑन मैं सुखे हल्दी को लगा देती हूं जिसे कि यहां पर कोई फंगस न लगे तो हल्दी भी गारण में बहुत ही अच्छा काम करता है फ्रेंज अगर हम फंगिसाइड नहीं उज़ कर रहे हैं हल्दी का पड़ियोग कर रहे हैं तो कटिंग लगाने में भी यह काम करता है और यह फंगस से भी बचाते हैं तो दिए हर जगा में लगा दी हूं और जो थोरा सा हल्दी से बच गया है इसके ब्रांज में लगा देती हूं तो बहुत ही अच्छा मुझे हल्दी का परियोग लगता है तो इसका जो भी अपडेट रहेगा आने वाले टैम में दिखाऊंग और यह फटलेजर कैसा रहेगा इसके लिए यह भी दिखाऊंगी तो आज का वीडियो कैसा लगा कॉमेंट में बताना अगर यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करना हमारे चैनल एंडी लवली गारन को भी तक सस्क्राइब नहीं कियो तो प्लीज प अब ही मैं फेस्बूक पे जो डाल रही हूं वह चैनल का नाम है ओल्डेज गोल्ड तो वहां पे मैं अभी गार्णिंग वीडियो डाल लहीं हूं तो आप वहां पे भी मुझे फूलो करना तो हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी खास टॉपिक के साथ आज के वीड वीडियो घ